हलो फ्रेंड्स, जाइका इंडिया का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है आज हम आपके साथ सेर करेंगे पोपकॉन की रेसीपी असान फूड रेसीपी इसके लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें पोपकॉन बनाने के लिए हमने एक पेन में लिया है चार टेबल स्पून तेल अब हम इसमें एट करेंगे हाफ टीस्पून नमक और एक तीहाई टीस्पून हल्दी पाउडर देखिए हल्दी पाउडर जो है वह यहाँ पर बिल्कुल ओप्सनल है अब इसको तेल के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और तेल को गरम होने देंगे तो यहाँ पर तेल अच्छे से गरम हो चुका है हम इसे पूरे पेन में अच्छे से स्प्रेट कर देंगे और गेस की फ्लेम को हाई करके इसमें एट करेंगे आधा कप कोन यानि की पोपकोन यह जो है वो हाट कोन है जो कि मार्केट में इजी लिए आपको मिल जाएंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हमने इनको तेल के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है और गेस की फ्लेम को हम यहाँ पर हाई रखेंगे और अब इसे cover कर देंगे जिससे कि आप देख सकते हैं कि popcorn बनने लगे हैं तो हमने इसे तब तक cover करके रखना है जब तक इसमें से अवाज आना बंद हो जाए अवाज आना बंद हो जाएगी इसका मतलब है कि popcorn जो हे वो बन कर तैयार है इसे तो पॉपकोन प्रेसर कुकर में भी बनाए जाते हैं लेकिन हमने इन्हें फ्राई पेन में बनाया है क्योंकि इनको खाने से ज़्यादा मज़ा इनको बनते हुए देखने में आता है इसलिए हमने इसे ट्रांस्परांट लीट से कवर किया है सच बोलू तो यह पॉपकोन की जो उच्छल कुदे वो बहुत ही मज़े की होती है इसलिए हम इसे पेन में ही बनाते हैं आप भी देख रहे होंगे और आपको भी मज़ा आ रहा होगा अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ कॉमेंट बॉक्स में जरूर सेर कीजिएगा प्लीज कॉमेंट बॉक्स में अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ सेर कीजिएगा कि यह पॉपकोन की जंपिंग मुमेंट आपको कैसी लग रही है जब इसमें से आवाज आना बन दो जाए तब हम गेस की फ्लेम को ओफ कर देंगे और लीड हटा लेंगे देखा आपने कितने कुरकुरे हमारे पॉपकोन बनकर तैयार हुए हैं वो भी कितने आसान तरीके से तो खाने के लिए तैयार है होम मेट पॉपकोन याने कि जंपिंग पॉपकोन वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेर और कॉमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें फिर मिलेंगे जाएका इंडिया का यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपि के साथ तब तक के लिए गुड़ बाई